OnePlus के अगर आप fan है या फिर OnePlus का phone लेना चाहते हैं जो कि latest launch होने वाला है 9 series का तो ये वीडियो आपके लिए है सबसे पहले बता दे कि OnePlus के दुआरा आने वाले कुछ समय के अंदर announcement start कर देने हैं करने और सबसे जरुड़ी बात ही है कि OnePlus अब की बार 4 product launch करने वाला है और वो 4 product में 9 series के 3 phone और एक OnePlus का watch होने वाला है लेकिन सबसे जरुड़ी बात ही है कि OnePlus का 9 series का phone launch कब होगा, price कितना होने वाला है और सबसे important बात अगर आप pre-order करते हैं तो आपको free में कुछ gifts मिलने वाले हैं वीडियो को last तक देखेगा आपको clarity मिल जाने वाली है सबसे पहले आपको पता दें कि OnePlus 9R जिसके बारे में बात की जा रही थी कि 9 Lite भी हो सकता है या फिर 9SE भी हो सकता है लेकिन फिलहाज इंफर्मेशन निकल के सामने आ रही हो यह है कि snapdragon 690 के उपर बेस्ट यह phone होगा जो कि एक 5G phone होगा और इसका price 20,000 के range में इसलिए होने वाला है कि 25,000 के पास आपको already OnePlus 9R देखने को मिल रहा है तो 20 to 25,000 के बीच में इसका price हो सकता है जो कि बिलकुल copy हो सकता है OnePlus Nord N10 का आप बिलकुल साही सुन रहे है 690 के उपर पहले ही launch किया जा चुका है यह phone और इसके अंदर जो specs होने वाले हैं अल्मोस्स सिमलर तरीके के होने वाले है 6.5 इंच का Full HD Plus डिस्प्ले 90Hz refresh rate 64MP का primary rear camera जो की quad setup हो सकता है और 5000 mAh की बैटरी जो की fast charger साथ आने वाली है और 6GB, 8GB RAM variant में यह phone आपको देखने को मिलने वाला है 9R के बाद अगर बात करते हैं तो दो phone और आने वाले हैं जिसके बारे में बहुत पहले links आने start हो चुके थे जिसके picture आपने already देख लिये होंगे अगर Instagram पे मुझे follow करते हैं तो आपने बहुत साइए information already gather कर लिया होगा नहीं करते हैं follow तो link लीचे दिया गया है वहाँ जागे follow कर सकते हैं फिलाल आपको बता दे कि 9 में आपको जो display पे photo दिख रहा है ऐसा phone हो सकता है back से क्योंकि front से आपका 9R तो होगा flat screen 9 जो होगा वो हो सकता है कि curve screen हो चांसे जादा है 9 pro जो है 100% curve screen होने वाला है क्योंकि 8T हो 8 pro सारे curve screen होते थे तो ये भी phone आपको curve screen में देखने को मिलने वाला है लेकिन 9 के अंदर जो camera setup होने वाला है वो 9 pro से थोड़ा सा कम जोड़ होगा जो की hassle blade camera के साथ आ रहा है 9 pro और 8 मार्च को OnePlus की तरफ से announcement किया जाने वाला है screen के उपर आपको थोड़े बहुत मैंने space present बता दिये है snapdragon 8888 के साथ दोनों phones आएंगे इसके अंदर quad HD वाला आपका display होने वाला है refresh rate आपका 120 Hz होगा बैटरी जो होगी आपकी लगबग 45 वेच की हो सकती है charger जो होगा 65 Watt का होगा और भी चीज़े जो आपको बाकी 8T या 8 Pro में रहने को मिलती थी वो सारी होंगी आपका processor थोड़ा upgrade करके मिलने वाला है लेकिन जो camera की बात की जा रही है जिसके बारे में बताया जा रहा है कि 8 March को camera के बारे में OnePlus की तरफ से announcement किया जा सकता है जिसके बारे में OnePlus बताना शुरूख कर चुका है अब यह सारी information आपको अलड़ी पता होंगी या फिर आपने अलड़ी देखा हो कहीं न कहीं लेकिन जो मैं अभी बताने वाला हूँ साय जो आपको मालूम ना हो जो की EVLIX के दोवारा लेके आए गया है voice के उपर जहांपे बताया यह जा रहा है कि 23rd March से आपको booking के लिए मतलग कि pre-booking के लिए offer दिया जाएगा जिसके अंदर 9, 9 Pro और 9R तीनों आप pre-book कर सकते हैं इंट्रेस्टिंग बात यह है कि 9 और 9 Pro के अंदर अगर आप pre-booking करते हैं तो आपको gifts मिलने वाले हैं आप साही सुन रहे हैं जो OnePlus 9 के साथ आपको gift मिलने वाला है pre-order करने पे जो कि आपको पास जब phone आएगा OnePlus 9 launch होने बाद तो उसके साथ आने वाला है जो कि होने वाला है OnePlus Bus Z और वही आपका special edition वाला जो कि Harrington वाला था वो आपको मिलने वाला है OnePlus 9 Pro के साथ आपको यह बता दें कि जिन लोगों ने OnePlus Nord book किया था उनको भी कुछ gifts मिले थे अगर आपको याद हो तो इसी तरीके से OnePlus कोशी से करता है कि कुछ gift vouchers, कुछ gifts आपको दे कि लोग अकर्चित हो और उनका phone खर दे तो यह बहुत basic और बहुत important information था कि आपकी pre booking 23 समा से start होने वाली है ready हो जाए उसके लिए लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा Nord में काफी लोगों को समस्या आई थी मेरे हिसाब से 9 series के अंदर अगर आपको कोई समस्या आती है तो मुझे Instagram handle पर जरूर बताईएगा कि आपको क्या समस्या आ रही है Thank you so much विडियरेंग लिए Share करना भी तो मत बुलिएगा Thank you so much again